सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रेडमी की तरफ से। एक है रेडमी का 9 Prime, ये आपको मिलता है साढ़े नौ हज़ार का, जो एक बहुत ज़्यादा बढ़िया स्मार्टफोन है। वहीं दूसरी तरफ है रेडमी का Note 10, जो लेटेस्ट लॉन्च कर दिया रेडमी ने बारह हज़ार का। तो दोनों में ढाई हज़ार का फ़र्क है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयाँ हैं और आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं 9 Prime के साथ आपको साढ़े नौ हज़ार में क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से, एक मिल जाता है कवर जिसकी क्वालिटी आपको नॉर्मल दी गई है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं। और अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, ये mobile type C cable support करता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा दस वोल्ट का ही चार्जर है। अगर अट्ठारह वोल्ट का फास्ट चार्जर बॉक्स के अंदर होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। तो ये सारा सामान आपको मिलता है रेडमी के 9 Prime के साथ साढ़े नौ हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के कंटेंट्स वैसे आपको काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ही दिए गए हैं। चार्जर की बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है, टाइप सी केबल भी है काफ़ी अच्छी क्वालिटी की और कवर भी मिल जाता है। बाकी अगर चार्जर फास्ट होता तो और ज़्यादा अच्छा रहता। चलिए देखते हैं अगर आप ढाई हज़ार ज़्यादा खर्च करते हैं तो Note 10 के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो सबसे पहले आपको मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर, डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल और एक कवर, इसकी भी क्वालिटी आपको नॉर्मल दी गई है। इसके बाद मिल जाती है ये वाइट कलर में डेटा केबल, जिसकी लेंथ और क्वालिटी आपको और ज़्यादा बढ़िया दी गई है Redmi 9 Prime की केबल से। और दोस्तों इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल मिल जाती है। तो टाइप सी केबल आपको दोनों के साथ दी गई है, क्वालिटी का फ़र्क है इसके साथ और ज़्यादा अच्छी है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक तैंतीस वॉट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको काफ़ी ज़्यादा फास्ट दिया गया है रेडमी के Note 10 के साथ। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Note 10 के साथ बारह हज़ार में। दोस्तों वैसे इसकी कीमत ढाई हज़ार ज़्यादा है 9 Prime से, लेकिन रेट के हिसाब से फिर भी देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको Note 10 के साथ बहुत ही ज़्यादा बढ़िया दिए गए हैं। इस चीज़ में ज़्यादा बेटर है रेडमी का Note 10 ही। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों के अंदर आपको वैसे तो डिज़ाइन मिलता है प्लास्टिक के टाइप का ही, लेकिन 9 Prime के अंदर हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है तो स्क्रैचेस आसानी से नहीं आते। वहीं दूसरी तरफ Note 10 के अंदर आपको प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन कुछ इस तरीके से मिलता है। इसके बैक पैनल पे स्क्रैचेस आसानी से आ जाते हैं। बाकी दोस्तों जो लुक वाइज डिज़ाइन है वो तो आपको रेडमी के Note 10 का ही बहुत ज़्यादा बढ़िया मिलता है। बहुत ज़्यादा ग्लॉसी डिज़ाइन है इसका और ये मोबाइल ज़्यादा लाइट वेट भी है, हल्का भी है और पतला भी है।
बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो Redmi के 9 Prime में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं। इसमें पहला कैमरा है तेरह मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा पाँच, चौथा दो मेगापिक्सल का। फ्रंट कैमरा है इसका आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको इसके अंदर काफ़ी अच्छी मिल जाती है। फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे ही दिया गया है, कैमरे के ठीक नीचे। वहीं दूसरी तरफ Redmi के Note 10 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे मिल जाते हैं, जिसमें मेन कैमरा है पहला अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका तेरह मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की जो परफॉर्मेंस है वो आपको Redmi के Note 10 के अंदर काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। इन दोनों के अंदर वैसे तो आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छे ही कैमरे दिए गए हैं, लेकिन फिर भी इन दोनों के कंपैरिजन में कैमरे को लेकर Redmi का Note 10 ज़्यादा बढ़िया है Redmi 9 Prime से। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे दोस्तों पर्सनली क्लियरली Redmi के Note 10 का डिज़ाइन बहुत ज़्यादा पसंद आया, काफ़ी अच्छा कलर है इसका, कैमरे का डिज़ाइन भी काफ़ी यूनिक मिल जाता है इसके अंदर आपको। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो दोनों के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ लगभग एक जैसा ही दिया गया है, साढ़े छः इंच का। नाइन प्राइम के अंदर सिक्स पॉइंट फाइव इंच की डिस्प्ले है, Note 10 के अंदर आपको six point four three inch की डिस्प्ले मिल जाती है, तो साढ़े छः इंच के आसपास डिस्प्ले है। नाइन प्राइम में थोड़ी सी ज़्यादा बड़ी है। बाकी दोस्तों डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर कौन सा मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है मैं आपको दिखा देता हूँ। बात करें दोस्तों उससे पहले यूज़र इंटरफेस के बारे में, तो यूज़र इंटरफेस दोनों के अंदर आपको कुछ इस तरीके से दिया गया है। आप इसे राइट साइड पर स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। अंदर से चलाने में दोनों एक जैसे ही लगते हैं, इस चीज़ के अंदर आपको फ़र्क देखने को नहीं मिलता। बाकी दोस्तों ये आपकी पसंद की बात है कि अंदर से Features आपको देखने में इन दोनों के कैसे लग रहे हैं। मुझे इस चीज़ को लेकर दोनों नॉर्मल ही लगे। दोस्तों नाइन प्राइम के अंदर आपको I P S full H D plus display दी गई है, तो डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर काफ़ी बढ़िया है। लेकिन Note 10 के अंदर आपको एमोलेड डिस्प्ले दी गई है फुल एच डी प्लस, तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी और भी ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। करीब से मैं आपको दिखा देता हूँ, डिज़ाइन के अंदर भी फ़र्क है। नाइन प्राइम के अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है, लेकिन Note 10 के अंदर आपको पंच होल कैमरा दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है बीच में। तो डिस्प्ले का डिज़ाइन तो ज़्यादा बढ़िया है Redmi के Note 10 का। बाकी दोस्तों साइज़ में दोनों सेम हैं। क्वालिटी की बात करें तो उसके अंदर आप फ़र्क देख सकते हैं क्लियरली। इन दोनों में बिल्कुल भी कोई कंपटीशन नहीं है। Note 10 के अंदर आपको डिस्प्ले की जो क्वालिटी दी गई है, डिज़ाइन दिया गया है, वो ज़्यादा बढ़िया है Redmi के 9 Prime से। डिस्प्ले को लेकर यही ज़्यादा बढ़िया है 9 Prime के कंपैरिजन में। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों को तो सिम की ट्रे दी गई है इस तरफ। दोनों के अंदर आपको सिम की ट्रे ऐसी मिलती है कि आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो charging port, speaker, mic, headphone jack मिल जाता है दोनों के अंदर, और दोनों ही के अंदर आपको टाइप सी पोर्ट दिया गया है। राइट साइड से आप देखेंगे तो ऊपर की तरफ दिए गए हैं वॉल्यूम के बटन्स और नीचे मिल जाते हैं पावर के बटन्स। Note 10 के अंदर आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर ही। 9 प्राइम में बैक पैनल पे है। ऊपर से देखेंगे तो दोनों में नॉइस कैंसिलेशन माइक मिल जाता है, I R blaster दिया गया है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, तो टीवी वगैरह आप दोनों से चला सकते हैं। लेकिन दोस्तों Note 10 में आपको ऊपर की तरफ भी स्पीकर्स दिए गए हैं, इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। 9 प्राइम के अंदर आपको एंड्रॉयड का 10 वर्जन मिल जाता है, लेकिन Note 10 के अंदर आपको एंड्रॉयड का बिल्कुल लेटेस्ट वर्जन दिया गया है एंड्रॉयड 11, ये इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। और दोनों ही के अंदर आपको दी गई है चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। रैम और स्टोरेज आपको दोनों में बराबर मिल जाती है। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो 9 प्राइम के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार बीस एम एच की, नोट 10 के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। एक दिन का बैटरी बैकअप दोनों के अंदर आपको आराम से मिल जाता है। बैटरी को लेकर दोनों बढ़िया हैं। नोट 10 और भी ज़्यादा अच्छा है, इसके साथ आपको चार्जर काफ़ी ज़्यादा फास्ट दिया गया है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में तो 9 प्राइम के अंदर आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी एटी प्रोसेसर, नोट 10 के अंदर आपको मिल जाता है स्नैपड्रैगन 678 प्रोसेसर। अब देखिए दोस्तों, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, परफॉर्मेंस आपको बढ़िया चाहिए, तो वैसे तो ये दोनों ही काफ़ी ज़्यादा बढ़िया हैं प्रोसेसर को लेकर, लेकिन फिर भी इन दोनों के कंपैरिजन में रेडमी का नोट 10 और ज़्यादा बढ़िया है प्रोसेसर को लेकर, परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले यही करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है, जो आपको सबसे बढ़िया चाहिए, वो किसके अंदर ज़्यादा अच्छी है। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले अच्छी चाहिए तो आप रेडमी का नोट 10 खरीदिएगा, डिस्प्ले की क्वालिटी इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है। इसी के साथ अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए तो भी आप नोट 10 खरीदिएगा, कैमरा इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। और दोस्तों अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो भी आप नोट 10 ही खरीदिएगा। लुक वाइज इसका डिज़ाइन बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है, कलर मुझे पर्सनली इसका बहुत ज़्यादा पसंद आया ये। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको बैटरी अच्छी चाहिए तो भी आप नोट 10 ही खरीदिएगा। बैटरी को लेकर वैसे दोनों बढ़िया हैं, लेकिन नोट 10 के साथ आपको चार्जर ज़्यादा फास्ट दिया गया है। नॉर्मल चार्जर मिल जाता है आपको 9 प्राइम के साथ, जिससे बहुत ज़्यादा बढ़िया चार्जर है नोट 10 के साथ ही। इसी के साथ दोस्तों अगर आपको परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए, प्रोसेसर बढ़िया चाहिए, तो भी आप रेडमी का नोट 10 ही खरीदिएगा। परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको और ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है। तो दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा, देखिए अगर आपका बजट साढ़े नौ हज़ार तक का ही है, आप उससे ऊपर बिल्कुल भी नहीं बढ़ सकते, तो, तो आप रेडमी का 9 प्राइम ले लीजिएगा। लेकिन दोस्तों मैं आपसे यही कहूँगा, इन दोनों के अंदर काफ़ी बड़ा फ़र्क है क्वालिटी वाइज। रेडमी का नोट 10 बहुत ही ज़्यादा बढ़िया है 9 प्राइम से, चाहे आपको 2-3 महीने वेट करना पड़े, आप थोड़ा रुक के लें, नोट 10 खरीदिएगा। मेरा ओपिनियन यही है, इन दोनों में आप नोट 10 खरीदिएगा, चाहे आपको थोड़ा रुक के लेना पड़े। थोड़े पैसे और सेव करके नोट 10 ही खरीदिएगा इन दोनों में। यही मोबाइल मुझे पर्सनली ज़्यादा पसंद आया, क्वालिटी वाइज यही ज़्यादा बढ़िया है, मैं आपको यही सजेस्ट करूँगा। आप बताइएगा फिर भी दोस्तों कमेंट करके कि आप साढ़े नौ हज़ार में 9 प्राइम लेना पसंद करेंगे या फिर बारह हज़ार में नोट 10, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नए वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।